अब भी कुछ लोग हैं अगर बोलना चाहेंगे दूंसे हम बात करेंगे प्लीज डू वोटेवर यू वांट तो डू नहीं बोलना चाहते हैं जो नहीं बोलना नहीं है हमें जो करना है वो कर लेंगे लेकिन मीडिया वाले आज इसको कुछ जादी चड़ा बढ़ा कर बताते हैं उसमें वाला जाए हमारे आलिमेटिंगे उसमें आथ लेके कूदी जाएंगे अगर जो सच्छा हो वो पच्छे आएगा आएंगे अगर वो हिंदू ही है या मुसल्माने तो वो मेरी बेहने मुझे तकलीफ हो रही है कि इसके कपड़े क्यों उतर रहा है हमारा देश हमारा देश और हमारा इमान और हमारे हुदूर पाक सेल्लम यह नहीं सिखा रहा है जगड़ा कराओ मा तो अमन सकून जाएके करवाओ यो लड़ाई जगड़ में क्या है नमस्कार मैं पूजा आप देख रहे हैं जनीत आवाज इस वक्त मैं मौझूद हूँ दिल्ली के जामा मस्जिद पर जी हाँ इसी जामा मस्जिद पर आज शुक्रवार का दिन था और जुम्मे की नमाज पढ़कर नमाजी निकले थे लेकिन जो नुपूर शर्मा है जिसने पूरे देश में पूरे देश की नाग कटाई है प्रॉफेट मौहमद सहाब के उपर टिपड़ी करके तो उसी के चलते जब नमाजी नमाज पढ़के निकले तो उन्होंने हल्ला मचा दिया नुपूर के नाम का क्योंकि जो नुपूर है जिसने इतनी बड़ी टिपड़ी की है और आपत्ती जनक बयान दिया है मौहमद प्रॉफेट सहाब के उपर तो उसके चलते जो है उसके अरेस्टिंग नहीं हुई है अभी तक अरेस्टिंग नहीं हुई है वाइस इस सिक्यॉर्टी है वो तक दी ले तो उसके बाद उन्होंने जो नुपूर शर्मा ने टिपड़ी अबद्र टिपड़ी की थी प्रॉफेट मौहमद सहाब के उपर उसी के चलते यहाँ पर उसकी एफ आयार के लिए यहाँ पर नारेबाजी की गई अब लगातार जो है यहाँ पर जो नजारा आप विज कि किस तरीके से यहाँ पर हजारों की संख्या में जो नमाजी आये थे नमाज पर ने आज शुक्रवार का दिन है बहुत बड़ा दिन होता है आपको भी पता है कितना बड़ा दिन होता है आज जो है दो बजे के करीब का यह मामला था और यहाँ पर लगातार सारे नमाजी आये हुए थे जुम्मे की नमाज पर ने उसके बाद ही जो है यहाँ पर इस तरीके से जो कुछ हुआ वो नुप बोलना नहीं है हमें जो करना है वो कर लेंगे यह बहुत नाराजगी है इनके अंदर बात भी सही है प्रोफेट मुहम्मद सहाब बहुत बड़े संस्ताबक थे मुस्लिम समाज के और उनके उपर जो टिपड़ी अभध्र भाशा में टिपड़ी नुकुष शर्मा बीजेपी चलते पूरे अरब देशों में अरब देशों में भी जो है इस देश की बदनामी बदनामी का काम किया है पूरे देश में पूरे दुनिया में देश की बदनामी हो रही है अब लगातार यहां पर जो लोग है अगर आप कुछ बोलना चाहेंगे देखिए सीधा सीधा मैं यह कहना चाहता हूं हमारे मुलक के अंदर जो एक फीजा एक नफरत की महोल को बनाए जा रहा है इसके लिए Sीधा के अंदर जिम्मेदार है कें सरकार जिम्मेदार है अगर यह वक्त रहते हैं देश वांसियों की सुलेते हैं जो आज इनके ओर चाहिए वो प्रॉफिट मुहम्मद के खिलाफ कोई आग उगलता चाहिए वो किसी भी अधर रिलेजिस के खिलाफ बूलता ना उसके खिलाफ एक फोर एक्जामबल आप सेट कर दे आगने वाले जो भी कुछ बखवास करता है ऐसे लाइव डिवेट के अंदर वो यह हिम्मत पर राज करो फूट डालो राज करो यह अंग्रेजों वाली इस पॉलिसी लेकर चलना है मैं सरकार तक यह बाद देश के वजीराजम नरिंदर मोजी से यह वास पोचाना चाहता हूं कि आप इस मुलक के अंदर 30 करोड जो कि आपके ओन रिकॉर्ड है लेकिन हैं तो इस से करा जब जाकर वहना मजबूरां दिखाने के लिए सस्पेंड करा हमारी एमांग और डिमांड के लिए कि बिल्कुल दिफाक दिखावे के लिए करा थाकि उनको पर्टेस्ट को यह नहीं ने निए और इनकी भारते जन्ता पार्टे का उन्ड रिकॉर्ड बयान भी यह यह अगर आप जिम्मेदारी नहीं लेते तो आपनों को अभी तक जेलों में डला कि रफतारी को नहीं हो रही जो प्रोटेस्ट कर रहा है उनको आप जेलों में डलो कल एमाइए मैं मैं नियूज देख रहा था उनका कार्य करता हो को 30 इनों ने जेलों के अंदर बंद कर रखा त तो इसे सीधा सीधा फीड़बेक कौन दे रहा है सरकारी दे रही है अगर सरकार आज सख्त हो जाएगी सरकार एक्षन लेना शुरू कर देगी मजाले किसी की कोई बोल जाएगा किसी धर्म के खिलाफ अगर मैं आपके धर्म को गाली दोंगा आप मुझे बर्दाश कर लेंग लेकिन हमारे प्रॉफिट मुझे अगर आँ चाहेगी तो हम एक इंज भी पीछे नहीं यटेंगे देश का गिरह मंतरी जिनके अंदर में ये पुलिस आती है ये वो कान खोल के सुलने देश के वजीराजम वो भी कान के इनके सुलने कि जब जब हमारे इसलाम हमारे पुरा कि चलो कोई बात नहीं लेकिन हर दफ़ा मुसलमान उसे ये अपील ये क्यों करी आती है कि क्या कहते हैं आप शांती बनाए रखें आप धंका देखिए जो भी धंका बढ़कानी की बात कर रहा है उसका तो इसलाम से कोई लिए नहीं देरे नहीं है क्योंकि सीधा सीधा इस को हम मानेंगे वो सरांकों पर हैं लेकिन अगर केंद्री की सरकार हमारी शरीयत में मुदाखिलत करी कि हम बर्दाश थोड़ी नहीं करेंगे क्योंकि शरीयत का जो लो हैं वह कुरान और हदीस में आच चुका है उपर वाली की तरफ से इसलिए हम उसमें एक इंच भी जर्र मंत्री आपका प्राइम मिनिस्टर आठ साल में हमारा भी है हमारा भी है लेकिन मीडिया वाले आज इसको कुछ जाधी चड़ा बढ़ा कर बताते हैं कौन सी मीडिया वाले गोधी मीडिया के नाम सा मशूर हो लेकिन आप नहीं मुझे उम्मीद है कि आप अच्छे होंगे जब इतनी बात सुन रहा है बात रखने का मौका देना लेकिन वह भेंगाई पे ने बोलते बेरोजगारी पे ने बोलते अर्थ व्यवस्ता पे नहीं बोलते यह नवोब लिंचिंग हो रही हैं इनके मंदिर मस्जित मुद्द ही निया मंदिर मस्जीर हिंदू मुसल्मान इनके मुद्द हैं आज देख लिए बेरोजगार इदर कहां जा पूछी आप जीटीप बंगलादेश से मिल रहा है सबको रोजगार इसलिए तो कोई मुद्दा नहीं है मैडम आपको मिल रहा है और रोजगार आप इसलिए बोलने हैं मुझे तो नहीं मिल और जितने भी सब्सक्राइब खड़े में आप देख लिए कोई भी नहीं बंगलादेश से नीचा मारी जीटीपी चाह चुकी है यह और रिकॉर्ड है आखले हैं जो मापके सामने बयान कर रहा हूं तो बेरोजगारी पर सरकार को बात करनी चाहिए और क्या कहते हैं शिक्षा पर बात कर आए बारखास्ती करने से तरफेट उसको वापस ले लेंगे और नुपुर्ण शर्मा को वह तो बाइकट इसले कि आया है उनका कि उनकी वह सरकार है वह बची रहे वह 6 महिने के बाद बापस ले लेंगे दोनों को वह बोल रहे दिए नवीन जिंदाल को और नुपुर्ण सर्मा को तो आप देख लेना श्मयनों के वाप पाज वह वापस होंगे दावा कर रहे हैं कि मुस्लिम किताबों में ऐसा लिखा हुआ है में जामा मस्जिद जाओंगा और बताओंगा कि प्रोफेट मुहम्मद साथ ने जो है जो किया है अगर वह आते हैं अगर वो सच्चे ह जाए उसमें वाला जाए हमारे अगर सच्छा किया हूं मेरे सच्ष वर्क किया है। मैं की दीनadamente यह सीधा देमीडिक मंट को लिए एजेंट होते हैं इनको छोड़ा जाता और उनको पीछे से पूरा बेखने पता रहे हैं नुपु शहर्मा को रही हिंदू हिंदू शेरिनी मुस्लिम पर भारी पड़ी है तो क्या अरब अरब से प्रेशर आया गल्फ करण्डी से प्रेशर आया तो क्या हुआ नी को क्यों सस्पेंड कर दिया अगर शेर नहीं है तो जो सुरच्छा मिली है उसको अड़ा देनी चाहिए पता लग जाएगी दू मिनट में कौन शेर नहीं क्या है हम देखेंगे अगर सामने आके मुकाबला करें तो बताएं उसको स्वहिर नहीं है जो भी उसको तैयार है हम अपने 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 आका की शान में घुस्ता की बर्दास नहीं कर सकते हैं आप मेरे माबाब का कटल करिए मैं आपको सीने से लगाँगा आप मेरे बाई का कटल करिए मैं आपको सीने से लगाँगा लेकिन अगर हमारे आका पर बात आएगी तो हम बिल्कुल बर्दास न इसाजी से करके फलाना डिमकाना करके का होता है कि सेर निये सुरश्चे लेली इम्मत है तो सामने आए रोड बात करें और नस्तिया ना जाम मस्जिद पे आए हमारे सामने कितने इम्मत वाले हैं वो जी शाहरा पड़ते हैं जी जूब करता हूं मैं जी तो मतलब अभी जिस तरीके से या जाम मस्जिद पे आप लोग जुम्मे की नमास थी आज तो ऐसा क्या कुछ हुआ आपका तो नाम हमेशा जो है बदनामी हो रहा है कि जुम्मे की नमास करते हैं पत्थर वाजी करने लगते बाहर निकल कानपूर हिंसा हुई उसमें भी आप लोग हम तो बदन कदनामी कम आप क्जिदी कि यूणा बत्तर फेकने को कानपूर की वीडियो कितनी देखी हमने कानपूर में और भी भगवा घंच पैन में पत्थर वाजी करनें बलकि पुलिस पत्तर वाजी करई ती Pardon की वीडियो मीडिया ने नहीं देखाया बस देखाया तो मुसल्मानों कोई बीटियो की वीडिया गिरफतारी कि कि बुफ्तर हैं फैसा की वीडियो चैटा फैडवागत कि वू गजू में जाधत इसक्ता मुसलमाने उसके इसके बोल्ड पोश्टर लगवा दियां मुसलमानों के बच्चे-बच्चे अम एसी का यह वीडियो देगी है अगर कोई पत्थर फेग रहा तो उसकी वीडियो मीडिया चला देती है लेकिन जो इंदू लोग है उन्हें भी तो पत्थर फेगें ऐसा क्यों नहीं दिखा रहे हैं वह भी वीडियो लाएं सामने अज एसे क्या हो गए जुम्हे की नमाज थी अच्छा खासा दिन था और फिर उसके बाद safe socially लगत जी लगने लगी नहीं कुछ भी नहीं होगी नारा कुछ भी नहीं होगा एं नहीं हुएं मैं आपको बताओं क्या बात है देखो देखो हमारा जो मजभ है वो सिखाता है एक ता नहीं समझें आप चाहे हिंदू आजाए मुसल्मान आजाए सिख आजाए यह इसाई आजाए और अगर एक प्लेट है ना तो हम सब को बिठाएंगे के सब खाओ चाहे मुसल्मान भूग जाए लेकिन सब खाओ तूं समझ रहो और यह जो लडाई जग़ें करवा रहा है न यह दूसरे करवारा न दूसरे लोग जो नफ्रते पेदा करना चाह रहा हैं हम चाह रहा है कि सब एक साथ रहें क्योंकि हिंदूस्तान हो है सब मज़भों का नाम यहां पर सब एक साथ भाई की तरह मिलके रहना चाहिए है का रहे रहा है यह जगड़े कों करवा रिया फिर कहां किस की तरफ से बता कौन करवारी आई है यह अल्ला के नभी की शान में गुस्ता कि किस ने करी कभी किसी के मुझ से आपने किसी हिंदू या सिख या इसाई के वारे में गलत के तेवे सुना मीडिया के अंदर उसने कभी गलत कहा किसी हिंदू के वारे में कहा किसी ने गलत नहीं कहा न तो फिर कल भी गिरफ्तारियां हुई है आप लोग पहुंचे थे प्रोटेस्ट करने यह पार्लियम एंटि स्ट्रीट पर कहां पर संसत मार्ग ठाने पर नुपूर के लिए मर 영상을 को कोई उसके कपड़म उतारे तो मुझे घुस्सा आएगा नहीं आएगा एंट अगर वहां मुसल्मान है और तकलीव हो रही है कि इसके कपड़े क्यों उतर रहा है तकलीफ होती है आप लोगों को भी कुछ लोगों का कहने आप लोगों को तो तकलीफ नहीं होती है आप लोग जो है शरीयत लागू कर आपके कुछ लोगों को शरीयत जो है वो अपने लिए है मुसल्मान एक मिंड एक मिंड में मैं बाजी क की बात को किलियर कर दू मिल्कूल कि इनका ये काम है इनका काम है यह इसलिए हो रहा है कि फूट डले कि मैं हूँ मैं हूँ और मुसल मन Report would छोटा वनके रिए तक्यों कि इसलाम धन्म जो घृला है वह तलवार की अगात बन क्लीच करिए अगला के क्वें आज अएक तो मतलब अज इसा क्या हो गया फिर से जो है जुम्मे कानपूर में ऐसा ही हुआ जो हिंसा बड़क गए वहाँ पर भी नमास थी जुम्मे की उस दिन भी Shukruwar का दिन था आज वी Shukruwar का दिन है बड़ी मस्जिद कहलाती है जामा स्मस्जिद शान है पुरी दिल्ली की यहां एसा लाना करें खुदाना करें कुछ भी नहीं है आपको खुले खुलम बाद बताता हूं आपको खुलम खुला देखो अमारा जो देश इसको हिंदुस्तान बोलते हैं सोने की चुड़ी है हमारे इंदुस्तान यह हिंदु मुसल्मान सिख इसाई आपस में भाई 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 ठीक है आपको खुले खुले अलफादों में इन सब को अपने हिंदुस्तान की जनता को और बारे मुलक वालों को सबको समझायता हूँ चोटी चोटी बात है देखो हमारा मुलक जो बताता है आप लोग कुछ लोगों का नाम बता हैं ये मीडिया वाले हैं खुला एक मिनदे ये मीडिया वाले हैं जो खुला बदनाम कर रहा है जो खुला हमारे देश का फकून अमन खतम करना चाह रहा है और ये जो एक बाव बताओ जो अल्ला के नभी है जिनको हुदूर पाक सल्ला लाहुले सल्लम कहते है ठीक है इनोंने तो हमेशा महबत अकलाग इनोंने तो ये चीज़ बताई है और आपके बारे में तो ऐसे यसे वागी हैं जिसका कोई जवाब नहीं मापको बता दू जो हमारा जो ये मुसल्मान है ना मुसल्मान ये हमारा ये जो पहला तलवारी की नोक पर नहीं पहला यह जबान की नोक पर फेला है अगला की नोक पर फेला हमारा दिन हमारा दिन यह नहीं सिखा रहा है कि किसी को लडाई जगले करवा है करो हमारे तो दिन यह सिखा रहा है जा पर जगला हो रही है वहाँ पर प्यार मौबबच जाके वहाँ पर समझाओ निम्टाओ हमारा जो मुसलमान है करें हिंसा हुई उसमें भी पत्तर बाजी में आप लोगों का नाम कानपूर हिंसा में नाम हुए हउने जोलाम करा जा रहा हुए सिर्फ कुछ नहीं इस्पर बदनाम करा जा रहा है यह कर देश हमारा है देश हमारा है इंदोस्तान अमारा है पाकिस्तान आपने मांगा था मिल चुका पाकिस्तान थोड़ी अभी आपने देखा किस तरीके से सभी लोगों का जो कहना है वह नभी किष्चान में जो है कुस्ताखी बरदाश्च नहीं करेंगे बात भी सही है कि नभी जो मुसलिम जो मुसलिम लोग है उनके बहुत बड़े संस्थापक रहे हैं उनका नाम है पैगंबर मोहम्मद साहब उनके उपर अभद्र टिपनी करनी वाली नुपुर शर्मा को YZ security दी दी जाती है लेकिन उसके उपर FIR नहीं होती है सिर्फ और सिर्फ निलंबित कर दिया जाता है इसा मैं नहीं कहा रही हूँ ऐसा कहा जा रहा है जो है उन्हें निलंबित कर दिया इसी तरीके से नवीन जिंदल जो थे नवीन जिंदल को भी जो परवक्ता है वीजेपी का उसको भी निलंबित कर दिया वेया है और नुपुर शर्मा को भी इसी तरीके से इन लोगों ने ज यनित आवास मेरे सयोगी धर्मेंद के साथ में पूजा दिल्ली